साथियों नमस्कार, आज के वीडियो में rajasthan gk के 30 इंपॉर्टेंट क्वेश्चन लेके आए हूँ जो कि राजस्थान के विभिन्न कंपटीशन एग्जाम में अब तक पूछे जा चुके हैं। अगर आप लोग राजस्थान के किसी भी कंपटीशन एग्जाम की तैयारी करें तो आज का ये वीडियो आप सभी के लिए बहुत इंपॉर्टेंट रहने वाला है, क्योंकि सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हैं और पहले भी पूछे जा चुके हैं। तो आप लोग वीडियो को शुरू से अंत तक देखिएगा और आप लोग साथ में आंसर भी दीजिएगा और वीडियो के अंत में बताना कि आपके 30 में से कितने क्वेश्चन सही है, ईमानदारी से कॉमेंट करके बताइएगा। पहला क्वेश्चन आपके सामने, विश्व में सबसे अधिक आबादी वाला जो मरुस्थल है वो कौन सा है? कमेंट कीजिए आप लोग, ऑप्शन आपके सामने है। जो थार का मरुस्थल है जो कि विश्व में सबसे अधिक आबादी वाला मरुस्थल है। ठीक है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। क्वेश्चन नंबर 2 की बात करते हैं, जैसलमेर क्षेत्र में बालू के टीबों को स्थानीय भाषा में क्या कहा जाता है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कई बार पूछा भी गया है। तो जो बालू के टीबों होते हैं उनको जो स्थानीय भाषा है उसमें क्या कहा जाता है? तो ऑप्शन बी इसका सही हो जाएगा, भाकर कहा जाता है। ठीक है, ऑप्शन बी। क्वेश्चन नंबर 3 की बात करते हैं, निम्न में से जो रेगिस्तान का सबसे संपन्न जिला कौन सा है? रेगिस्तान का सबसे संपन्न जिला कौन सा है? ऑप्शन आपके सामने है। तो श्री गंगानगर है जो कि सबसे संपन्न जिला माना जाता है रेगिस्तान का। ठीक है, ऑप्शन ए इसका सही हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 4 की बात करते हैं, निम्न में से मरुधर के नाम से राजस्थान का कौन सा संभाग प्रसिद्ध है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कई बार पूछा गया है, इस पे स्टार लगा लेना। और वीडियो के अंत में आप सभी से मैं एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पूछने वाला हूं, उसका भी आप लोग आंसर दीजिएगा कमेंट करके। वीडियो को अंत तक देखिएगा आप लोग। तो जोधपुर संभाग को जो है मरुधर के नाम से भी जाना जाता है, ऑप्शन डी इसका सही है। क्वेश्चन नंबर 5 की बात करते हैं, निम्न में से राजस्थान में त्रिकूट पहाड़ी पर स्थित किला कौन सा है? त्रिकूट पहाड़ी का जो किला है वो काफ़ी फेमस है और ये जैसलमेर का किला है, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, स्टार लगा लेना इसको भी। क्वेश्चन नंबर 6 की बात करते हैं, निम्न में से छप्पन की पहाड़ियाँ स्थित है। छप्पन की पहाड़ियाँ कौन से जिले में स्थित है? छप्पन की पहाड़ियाँ बाड़मेर जिले में, ऑप्शन बी इसका सही हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 7 की बात करते हैं, बाड़मेर में स्थित गोलाकार पहाड़ियों को क्या कहा जाता है? जो गोलाकार पहाड़ियाँ बाड़मेर के अंदर उनको क्या कहा जाता है? तो उनको कहा जाता है नकोड़ा पर्वत। ठीक है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ऑप्शन सी इसका सही हो जाएगा, नकोड़ा पर्वत। क्वेश्चन नंबर 8, राजस्थान में रेगिस्तान कितने परसेंट भूभाग पे है? राजस्थान में रेगिस्तान है वो कितने परसेंट भूभाग पे है? तो ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और ये कई बार पूछा गया एग्जाम में। तो छियासठ point one one, six six point one one percent, option D इसका सही हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 9, मेसा का पठार राजस्थान के किस जिले में स्थित है? मेसा का पठार है राजस्थान के कौन से जिले में है? तो ये ऑप्शन सी इसका सही है, चित्तौड़गढ़ जिले में। आप लोग भी कमेंट कीजिएगा साथ में।
ठीक है, वीडियो के अंत में बताना तीस में से आपके कितने सही हुए थे। क्वेश्चन नंबर टेन की बात करते हैं, राजस्थान में अंतर्राष्ट्रीय सीमा की लंबाई कितनी है? ये क्वेश्चन कई बार पूछा गया है और याद रखना एक हज़ार सत्तर किमी, और ये क्वेश्चन पूछा भी जा सकता है। इजी क्वेश्चन है लेकिन कंफ्यूज हो जाता है क्योंकि जिस प्रकार ऑप्शन आपको मिलते हैं ग्यारह सौ सत्तर हो गया, दो हज़ार सत्तर हो गया, तो कंफ्यूज हो जाते हैं, तो एक हज़ार सत्तर याद रखना। क्वेश्चन नंबर ग्यारह की बात करते हैं, राजस्थान में सर्वाधिक उपजाऊ भौतिक विभाग है। सबसे ज़्यादा उपजाऊ भौतिक विभाग कौन सा है? तो ऑप्शन बी इसका सही है, पूर्वी मैदानी भाग है जो कि सबसे ज़्यादा उपजाऊ है। ठीक है, ऑप्शन बी इसका सही हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर बारह की बात करते हैं, राजस्थान में अरावली पर्वतमाला का विस्तार उत्तर में कहाँ तक है? अरावली पर्वतमाला का जो विस्तार है उत्तर में कहाँ तक है? खेतड़ी में। और राजस्थान के कितने जिले आते हैं जो अरावली पर्वतमाला को घेरते हैं? सोलह जिले। सबसे कम कौन सा जिला जो है पर्वतमाला है अरावली पर्वतमाला? तो अजमेर में है। तो ये सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन मिलते हैं अरावली पर्वतमाला पे। ठीक है, तो ऑप्शन डी इसका हो जाएगा खेतड़ी। क्वेश्चन नंबर तेरह की बात करते हैं, निम्न में से खंडीन का आविष्कार किसने किया था? खंडीन का जो आविष्कार है वो किसके द्वारा किया गया था? तो ऑप्शन सी इसका सही हो जाएगा, जैसलमेर के जो पालीवाल ब्राह्मण है उनके द्वारा किया गया था। क्वेश्चन नंबर चौदह की बात करते हैं, निम्न में से किस नदी के पार्ट को राजस्थान में नाली के नाम से जाना जाता है? ऑप्शन आपके सामने, जल्दी से कमेंट कीजिएगा आप लोग। अगर आपको वीडियो अच्छा लगे लाइक जरूर कर लेना और साथ ही चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। डेली इंपॉर्टेंट क्वेश्चन के वीडियो आपको यहाँ पे मिलेंगे। तो ऑप्शन सी इसका सही हो जाएगा, घग्गर नदी को जो नदी के पार्ट को राजस्थान में नाली के नाम से भी जाना जाता है। क्वेश्चन नंबर पंद्रह, निम्न में से पश्चिमी राजस्थान में पाई जाने वाली सेवण। देखिए सेवण क्या है, सेवण पे आपको पता है कि कई बार क्वेश्चन पूछा गया है और जो है गांव के बच्चे वो टिक कर देते हैं लेकिन सिटी वाले बच्चे गलत कर पाते हैं। तो ऑप्शन सी इसका सही हो जाएगा, घास होती है। सेवण क्या होती है? घास होती है। क्वेश्चन नंबर सोलह, राजस्थान राज्य के मरुस्थल के प्रसार को रोकने के लिए अपना सक्रिय योगदान देने वाला संस्थान। राजस्थान राज्य के अंदर मरुस्थल को जो है प्रसार को रोकने के लिए अपना सबसे जो ज़्यादा योगदान है किसके संस्थान के द्वारा किया गया था? तो काजरी है, ऑप्शन बी इसका सही है, काजरी। क्वेश्चन नंबर सत्रह, ये सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आप लोग अंत तक वीडियो को देखेगा। निम्न में से राजस्थान में सर्वाधिक व्यर्थ भूमि किस जिले में सबसे ज़्यादा व्यर्थ भूमि? तो आप समझ ही गए होंगे जैसलमेर, ऑप्शन सी जैसलमेर के अंदर। ठीक है। क्वेश्चन नंबर अट्ठारह, निम्न में से माल खेत की पहाड़ियाँ किस जिले में? माल खेत की पहाड़ियाँ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। माल खेत की जो पहाड़ियाँ हैं किस जिले में? चूरू, बाड़मेर, सीकर, जालोर। तो ऑप्शन सी है इसका सही है, सीकर जिले में माल खेत की पहाड़ियाँ हैं। क्वेश्चन नंबर उन्नीस की बात करते हैं, थार के मरुस्थल का जो क्षेत्रफल कितना है? ठीक है, थार के मरुस्थल का क्षेत्रफल बताना है, ऑप्शन आपके सामने। ऑप्शन सी इसका सही है, दो लाख तैंतीस हजार एक सौ वर्ग किलोमीटर। ठीक है।
क्वेश्चन नंबर 20 की बात करते हैं, राजस्थान में स्थित मरुस्थल को किस नाम से जाना जाता है? राजस्थान में जो मरुस्थल है उसको किस नाम से जाना जाता है? थार का मरुस्थल, ऑप्शन बी इसका सही हो जाएगा, थार का मरुस्थल। क्वेश्चन नंबर 21 की बात करते हैं, निम्न में से पश्चिमी राजस्थान के जैसलमेर में होने वाली कृषि, जैसलमेर के अंदर जो है कौन सी कृषि होती है? तो खंडीन, ऑप्शन ए इसका सही हो जाएगा, खंडीन। क्वेश्चन नंबर 22, निम्न में से हमादा किसे कहते हैं? हमादा, हमादा क्या होता है, ये किस किसको कहा जाता है? तो ये जो चट्टानी मरुस्थल है उनको हमादा कहा जाता है, ठीक है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, चट्टानी मरुस्थल को हमादा कहा जाता है। क्वेश्चन नंबर 23 की बात करते हैं, पश्चिमी रेतीली शुष्क मैदान को अन्य किस नाम से जाना जाता है? ठीक है, तो रेतीली शुष्क मैदान है पश्चिम के अंदर, उनको अन्य किस नाम से जाना जाता है? तो बालू का स्तूप, ठीक है, बालू आप समझ गए होंगे, बालू का स्तूप युक्त प्रदेश, ठीक है, बालू का रेत को हम लोग बालू बोलते हैं ना। क्वेश्चन नंबर 24, राजस्थान का लगभग कितना जो भूभाग है उत्तरी पश्चिमी रेगिस्तान के अंतर्गत आता है? राजस्थान का जो कितना भूभाग है लगभग में आपको बताना है कि उत्तरी पश्चिमी रेगिस्तान के अंतर्गत आता है, तो यहाँ पे ऑप्शन बी इसका सही हो जाएगा, एक लाख अट्ठासी, वन पॉइंट एट एट लाख वर्ग किमी, one point eight eight lakh वर्ग किमी, ऑप्शन बी इसका सही है। क्वेश्चन नंबर 25 की बात करते हैं, निम्न में से पश्चिमी रेगिस्तान की सबसे लंबी नदी कौन सी है? पश्चिमी रेगिस्तान की सबसे लंबी नदी बना बतानी है आपको, बनास, लूनी, बेड़च और या चंबल। तो ऑप्शन बी इसका सही हो जाएगा, लूनी नदी है जो कि पश्चिमी रेगिस्तान की सबसे लंबी नदी है। क्वेश्चन नंबर 26 की बात करते हैं, पश्चिमी रेगिस्तान में खारे पानी की झीलें किसके अवशेष है? पश्चिमी रेगिस्तान में खारे पानी की झीलें किसके अवशेष है? ऑप्शन आपके सामने, जल्दी से आंसर दीजिएगा। तो ऑप्शन डी इसका सही है, टेथिस सागर। टेथिस सागर इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। क्वेश्चन नंबर 27, भारत पाकिस्तान के मध्य की अंतर्राष्ट्रीय सीमा का नाम बताना। ये क्वेश्चन बहुत बार पूछा गया है और मेरे हिसाब से 90% बच्चे सही कर देते हैं, फिर भी आपको पता होना चाहिए, ऑप्शन ए रेड क्लिफ रेखा, ठीक है, भारत पाकिस्तान के बीच में जो रेखा है, अंतर्राष्ट्रीय सीमा है, वो रेड क्लिफ लाइन के नाम से भी जानी जाती है, ठीक है, ऑप्शन ए इसका सही है। क्वेश्चन नंबर 18, रेगिस्तान में रेत के बड़े बड़े टीले जिनकी आकृति लहरदार होती है उनको क्या कहा जाता है? रेगिस्तान के अंदर जो रेत के बड़े बड़े टीले हैं उनको क्या कहा जाता है? ऑप्शन आपके सामने, खादर, धोरे, खंडीन, बरखान। जो गांव से बच्चे, ग्राम से बच्चे हैं वो यहाँ पे सही कर देंगे क्योंकि धोरे कहा जाता है, रेत के बड़े बड़े टीले होते हैं, ठीक है, ऑप्शन बी इसका सही हो जाएगा धोरे, right answer. Question number 29, Rajasthan राज्य का सबसे बड़ा वन्यजीव अभ्यारण्य किस भौतिक प्रदेश में स्थित है? राजस्थान का राज्य का जो सबसे बड़ा वन्यजीव अभ्यारण्य बताना है कि किस जो भौतिक प्रदेश में स्थित है, तो ऑप्शन आपके सामने है, तो ऑप्शन डी इसका सही है, उत्तरी पश्चिमी मरुस्थलीय क्षेत्र में, उत्तरी पश्चिमी मरुस्थलीय क्षेत्र में जो है सबसे बड़ा वन्यजीव अभ्यारण्य स्थित है।
क्वेश्चन नंबर तीस की बात करते हैं। मध्य अरावली क्षेत्र की सर्वाधिक ऊंचाई पर स्थित चोटी कौन सी है? मध्य अरावली की सर्वाधिक ऊंचाई पर कौन सी चोटी स्थित है? जयगढ़, तारागढ़, रघुनाथगढ़ या इनमें से कोई नहीं। तो तारागढ़ है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ऑप्शन बी इसका सही हो जाएगा। तारागढ़ है जो कि मध्य अरावली में सबसे ऊंची चोटी है। अब वीडियो के अंत में हम लोग एक क्वेश्चन पूछते हैं, इसका आंसर आप लोग कमेंट करके ज़रूर देना, ठीक है। इसका आंसर आपको कमेंट करके बताना है, आप लोग आंसर कीजिएगा। लूनी नदी का जो पानी है बलोतरा तक है, क्या रहता है? नमकीन रहता है, मीठा रहता है, कड़वा रहता है, खारा रहता है? कि लूनी नदी का जो पानी है बलोतरा तक है, क्या रहता है? नमकीन रहता है या मीठा रहता है, कड़वा रहता है, खारा रहता है? ऑप्शन करके जो है कमेंट करके आप लोग बताइएगा। और आप बताइएगा कि तीस में आपके कितने सही हुए हैं, ये भी कमेंट कीजिएगा। अगर वीडियो कैसा लगा कमेंट करके बताना, अच्छा लगा तो लाइक भी कीजिएगा। और डेली ऐसे इंपॉर्टेंट वीडियो पाने के लिए चैनल को आज ही सब्सक्राइब कर लेना, क्योंकि आपको यहाँ पे राजस्थान के हर एक कंपटीशन एग्जाम की तैयारी करवाई जाएगी, साथ ही तो पूरा rajasthan gk कवर कराया जाएगा। अगर आप लोग डेली इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की वीडियो पाना चाहते हैं rajasthan gk के, तो आप लोग आज ही चैनल को सब्सक्राइब करके हमारे साथ जुड़ चुके हैं। Thank you.